Hello everyone, welcome to Tech Sharmit. आज के सेशन में हम देखेंगे कि किस तरह से हम find command के साथ में दो पैरामीटर के बेसिस पे डेटा फेच कर सकते हैं। ठीक है, अगर अदर वर्ड्स में बोले तो हम ये देखने वाले हैं कि कैसे कॉम्बिनेशन के थ्रू हम किसी भी फिल्टर को अप्लाई कर सकते हैं। अभी इससे पहले वाले जो भी सेशन हुए उसमें हमने क्या किया, हमने कुछ जगह पे मॉडिफाइड टाइम के बेसिस पे डेटा फिल्टर किया, कुछ जगह पे साइज़ के पैटर्न के बेसिस पे हमने उस उन रिकॉर्ड को फेच किया था, फिल्टर किया था, राइट। तो अब प्रोजेक्ट में हो सकता है ऐसी नीड भी हो जहाँ पे हमें कॉम्बिनेशन बनाकर डेटा को फेच करना हो, है ना। तो वो चीज़ भी आ, समझनी ज़रूरी है और उसमें हम कैसे find qshell command का यूज़ करेंगे वो हम मेनली इस सेशन में कवर करेंगे। ठीक है, आपने सेपरेटली उन चीज़ों को समझ लिया ऑलरेडी, तो सेपरेटली समझने के बाद में हमें ये भी पता होना चाहिए कि अगर किसी केस में उनका कॉम्बिनेशन बना के हमें कुछ आउटपुट फेच करना हो तो वो कैसे किया जाता है। तो उसके लिए आज वाला सेशन पूरा एक डेडिकेटेड उसी लिए के लिए कि कभी भी find qshell command में एक या एक से ज़्यादा फिल्टर अगर हमें अप्लाई करने हो तो वो कैसे होते हैं। ठीक है, तो इस सेशन को भी हम वैसे ही प्रोसीड करेंगे। सबसे पहले मैं आपको रिक्वायरमेंट समझाऊंगा कि हमारी रिक्वायरमेंट क्या है, कैसे हम आगे प्रोसीड करेंगे इस सेशन में, है ना। और रिक्वायरमेंट क्लियर हो जाएगी, फिर हम qshell command प्रॉम्प्ट पे उसके कुछ एग्जांपल्स रन करेंगे और एग्जांपल्स और रिक्वायरमेंट के बाद में जब सब चीज़ें क्लियर होंगी तो लास्ट में हम देखेंगे कि कैसे हम cl प्रोग्राम के थ्रू उन चीज़ को एग्जीक्यूट करा सकते हैं। ठीक है, सेम कमांड को अगर आपको cl कमांड के थ्रू एग्जीक्यूट कराना होगा तो वो कैसे होगा ये हम देखेंगे। ठीक है, तो I think अब हम स्टार्ट कर सकते हैं सेशन। तो सबसे पहले तो मैं आपको जैसे एक डेमो के लिए वर्क एल के कमांड रन करूंगा और वहाँ पे एक डायरेक्टरी दिखाता हूँ। तो यहाँ हम करते हैं वर्क एल के एंटर। इधर अगर आप देखोगे तो यहाँ पे काफ़ी सारी फाइल्स और डायरेक्टरीज हैं और हमारी जो बाय डिफ़ॉल्ट डायरेक्टरी है वो क्या है, स्लैश होम स्लैश sharmit। अगर आपके केस में यूज़र ए बी सी है तो यहाँ पे बस चेंज इतना होगा कि यहाँ पे आ जाएगा स्लैश होम स्लैश ए बी सी। ठीक है, अब अगर आप इधर देखोगे तो यहाँ पे काफ़ी सारी फाइल्स और डायरेक्टरीज ऑलरेडी स्टोर्ड है। तो हम एक डायरेक्टरी को एज एग्जांपल पिक करेंगे जो है ये वाली Tech Sharmit। ठीक है, यहाँ पे मैंने ऑप्शन फाइव लिया। अब इस डायरेक्टरी पे हमारे पास काफ़ी सारे फाइल्स भी हैं और हमारे पास डायरेक्टरीज भी हैं। ठीक है, अब हमारी रिक्वायरमेंट ये है प्रोजेक्ट के अंदर कि हमें उस फाइल को पिक करना है जिसका मॉडिफाइड टाइम let's say seven days का हो, है ना, कि सेवन डेज पहले ही किसी ने उसको मॉडिफाई किया, प्लस उसका साइज है वो वन से ग्रेटर हो। तो उस केस में हम क्या यूज़ करेंगे, find qshell command use करेंगे। बट आपको रिक्वायरमेंट समझ में आई कि पहले हमने इंडिविजुअल सेशन में ये दोनों चीज़ें क्लियर करी थी, राइट। एम टाइम देखा था हमने कि कैसे हम एम टाइम की हेल्प से मॉडिफाइड टाइम के बेसिस पे डेटा फेच कर रहे थे, फिल्टर कर रहे थे।
और वही अगर हम साइज़ की बात करें तो हमने साइज़ का भी देखा था, बट उन दोनों का कॉम्बिनेशन भी यूज़ होता है और उस कॉम्बिनेशन के थ्रू भी हम अपना स्पेसिफिक डेटा निकाल सकते हैं। बट कंडीशन ये रहेगी कि वहाँ पे वो दोनों टर्म्स को एग्जीक्यूट करवाएगा, दोनों चीज़ें वेरीफाइड होगी तभी वो डेटा को पिक करेगा, अदरवाइज वो डेटा स्किप कर देगा। ठीक है, तो ये हमारी मेन रिक्वायरमेंट थी कि इस तरह का जब सिनेरियो जहाँ पे आपको दो सिनेरियोज को फुलफिल करवाना हो, दो कंडीशंस को फुलफिल कराना हो, तो वहाँ पे हम find qshell command कैसे यूज़ करेंगे। अब अगर मैं आपको कमांड दिखाऊँ तो मैंने यहाँ स्क्रैच पैड पे कमांड लिखा हुआ है, वो यहाँ पे देखते हैं, फिर इसको qshell पे रन करेंगे। ठीक है, तो बहुत ही सिंपल से कमांड है। यहाँ पे हमने क्या लिखा, सबसे पहले लिखा फाइंड स्पेस, फिर हमने लिखा slash home slash sharmit slash tech sharmit space hyphen type F. तो इतना पोर्शन आपको ऑलरेडी पता है कि ये क्या करेगा, सिर्फ फाइल्स को पिक करके लाएगा, जितने भी फाइल्स इस डायरेक्टरी में स्टोर्ड है ये उनको पिक करके लाएगा। फिर है हमारे पास एम टाइम सेवन। अब एम टाइम सेवन का मतलब क्या हुआ कि ये सेवन डेज के अंदर अंदर जो भी मॉडिफाइड हुआ है सिर्फ उन फाइल को पिक करेगा। ठीक है, और फिर बाद में हमने लिखा हुआ साइज प्लस वन, तो ये साइज में अगर वन से बड़ा साइज होगा तभी उस फाइल को पिक करेगा। तो इन शॉर्ट यहाँ पे अगर आप देखोगे तो कितने फिल्टर लगा दिए हमने, दो, है ना। मैं इसको फिल्टर बोल रहा हूँ, एम टाइम मतलब सेवन हो गया और साइज क्या हो गया प्लस वन। तो ये दोनों फिल्टर लगा के जब अगर ये ऐसी कोई इस फाइल इस डायरेक्टरी पर अगर ऐसी कोई फाइल है जो इन दोनों कंडीशंस को फुलफिल कर रही है तो ये सिर्फ उसी फाइल को पिक करेगा। ठीक है, तो यहाँ से इसको करते हैं कॉपी और मैं इसको qshell पे रन करके बताता हूँ। ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट सिनेरियो है क्योंकि ऑब्वियसली अगर आप किसी बड़े प्रोजेक्ट पे वर्क कर रहे हो जहाँ पे काफ़ी फाइल्स और डायरेक्टरीज है तो वहाँ पे आपको इस तरह का कॉम्बिनेशन भी बिल्ड करने पड़ेंगे। हमने सिंगल सिंगल देख लिया और वो इतना टिपिकल नहीं है, मतलब यहाँ पे इवन कॉम्बिनेशन यूज़ करना भी टिपिकल नहीं है, बट आपको आइडिया होना चाहिए कि हाँ अगर ऐसा कोई सिनेरियो आया तो हम किस चीज़ का कॉम्बिनेशन बनाएंगे, है ना। जैसे साइज़ और मॉडिफाइड टाइम की बात हो रही है तो ऑब्वियसली आप यही दोनों का कॉम्बिनेशन बनाने वाले हो, राइट। तो ये चीज़ें आपको पहले से क्लिक करनी चाहिए जब आप किसी प्रोजेक्ट पे वर्क कर रहे हो। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ हम लिखेंगे QSH। QSH क्या करता है, QSH open करेगा qshell command entry screen को। अब इस qshell command entry screen के ऊपर हम कोई भी कमांड को रन कर सकते हैं जो एग्जीक्यूट करेगा qshells को। ठीक है, तो यहाँ पे मैं पेस्ट करता हूँ कमांड। कमांड क्या है हमारी, कमांड है find space slash home slash sharmit slash tech sharmit type hyphen type F, और यहाँ पे लिखा है मॉडिफाइड टाइम के लिए और साइज के लिए। अब एक बार के लिए मैं क्या करता हूँ, इन दोनों चीज़ों को हटा देता हूँ, ये दोनों फिल्टर हमने हटा दिए। और अब अगर मैं यहाँ एंटर हिट करूँगा तो देखो यहाँ पे क्या आ रहा है, तीन फाइलों को ये लेके आ रहा है। क्यों? क्योंकि अभी एट प्रेजेंट जो कमांड हमने हिट करी है वो सिर्फ यही करेगा कि Tech Sharmit डायरेक्टरी के ऊपर जितने भी फाइल्स अवेलेबल है ये उन सबको ही प्रिंट कर देगा।
नो मैटर वो कौन सा साइज़ का है या कब मॉडिफाइड हुआ, ये सब कुछ जितना अभी हमारे पास तीन ही फाइल है, बट अगर आपके पास हंड्रेड्स ऑफ फाइल होगी तो वो हंड्रेड्स ऑफ फाइल्स को भी यहाँ लिस्ट डाउन कर देगा, ठीक है। अब सेम चीज़ को अगर हम यहाँ पे मैं F9 करके फिर से अपना वो फिल्टर लगाता हूँ, तो पहला फिल्टर लगाएंगे, दोनों एक साथ नहीं लगाएंगे, पहला फिल्टर लगाते हैं। पहला फिल्टर लगाया हमने hyphen M time hyphen seven. अगर मैं इसको एंटर करूँगा तो देखो सेवन डेज में कौन सी फाइल मॉडिफाई हुई है, टेस्ट डॉट एक्सएमएल, ठीक है, टेस्ट डॉट एक्सएमएल को ये लेके आना है। अब लाइकवाइज अगर हम यहाँ पे एक कंडीशन और डालते हैं प्लस वन साइज, तो कौन सी आ रही है, टेस्ट डॉट एक्सएमएल ही आ रही है। इसका मतलब क्या हुआ कि यही टेस्ट डॉट एक्सएमएल एक ऐसी फाइल है जो सेवन डेज के अंदर अंदर मॉडिफाइड हुई है, प्लस उसका साइज भी ग्रेटर देन फाइव वन है, ठीक है। तो इस तरह की सिचुएशन में हमने दोनों चीज़ यहाँ पे अप्लाई करी और बेसिक रूल इस पे भी वही अप्लाई होंगे जो अभी तक हमने हर कमांड पे देखे हैं कि इनमें से कोई भी ऑप्शन आप कैपिटल में नहीं लिख सकते। फाइंड आप कैपिटल लिख सकते हो, उससे कोई इशू नहीं होगा। अगर यहाँ हम फाइंड में चेंज करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो डेटा लेके आएगा एज इट इज़, है ना। उसी तरह से अगर हम यहाँ पे देखते हैं होम को कैपिटल लिखने पे कुछ चेंज होगा क्या, उसमें भी कोई चेंज नहीं हुआ। बट वही चीज़ अगर आप किसी भी ऑप्शन के साथ करने का ट्राई करोगे तो वो एरर देगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपने देखा होगा थ्रू आउट हर सिनेरियो में, हर केस में सेम ही रही है कि हमें जब भी ऑप्शन को पुट करना है तो वो हमारा कैपिटल में नहीं होना चाहिए, स्मॉल केस में ही होना चाहिए। कैपिटल में अगर आप पुट करोगे तो वो एरर देगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे आ रहा है the option type is not valid, ठीक है। तो आई थिंक अब आपको क्लियर हो गया होगा कि कैसे हम कॉम्बिनेशन का यूज़ कर सकते हैं। अब एक डाउट ये भी रहता है कि क्या हम इस कॉम्बिनेशन को बाद में भी लिख सकते हैं, मतलब साइज़ की जगह पे हम प्लस वन लगा दें। मैं इसको फिर से रिट्रीव करता हूँ। तो मॉडिफाइड टाइम को अगर बाद में लिखें या इसका भी ऑर्डर फिक्स होता है तो देखते हैं। यहाँ पे मैंने एम टाइम बाद में लगाया, साइज लगा दिया, एंटर किया तो ये क्या आ रहा है, ओके यहाँ पे हमने कैपिटल टी लिखा हुआ है, एफ नाइन, यहाँ आ जाएगा स्मॉल टाइप और एंटर किया तो अब भी ये फाइल को लेके आ रहा है। मतलब ऑर्डर से कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस वो केस जो है वो कैपिटल होना चाहिए, अदरवाइज वो एरर थ्रो करेगा, ठीक है। अब ऐसे ही अगर आपने हमने जैसे सारे अलग अलग सेशन में अलग अलग फिल्टर्स देखे थे उनको आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, परमिशन भी यूज़ कर सकते हो, परमिशन का कॉम्बिनेशन बना सकते हो इसके साथ में, तो वो चीज़ें आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा क्यूशेल पे कैसे हम इसको रन कर सकते हैं। अब सेम चीज़ अगर आपको सी एल प्रोग्राम के थ्रू एग्जीक्यूट करवानी है तो वो उसका प्रोसेस क्या रहेगा, यहाँ पे देखते हैं। Work ember P D M run Q S H, इस पर हम ऑप्शन टू लेंगे और यहाँ पे क्या लिखा है, program to find all files with M time and size, जो अभी हमने देखा। उसके लिए आपको यहाँ पे एक वेरिएबल डिक्लेयर करना है, डी से लिख के मैंने वेरिएबल का नेम पुट किया, टाइप ऑटो, स्टोरेज हो गई, लेंथ हो गई 256, तो ये हो गया अपना वेरिएबल डिक्लेयर। फिर क्या करना है, सी एच जी वैल लिख के एफ फोर प्रेस करना है, वेरिएबल का name find slash home slash Sharmit slash tech Sharmit space hyphen type F यहाँ तक क्या करेगा, ये फाइल को लेके आएगा। फिर हमने डाला modified time, M time hyphen seven minus size hyphen size और यहाँ आ गया प्लस वन। तो ये क्या करेगा, ये सिर्फ उन फाइल्स को पिक करेगा जिसका मॉडिफाइड डेट, मॉडिफाइड टाइम सेवन है और साइज क्या है, वन है। ठीक है, एक बार कमांड सेट हो गई, उसके बाद में हम S T R Q S H run करेंगे तो यहाँ पे वेरिएबल आ गया, वेरिएबल का नेम है कमांड। ठीक है, तो आप करते हैं इसको कंपाइल और कॉल। जैसे कॉल किया तो आउटपुट अपना करेक्ट आ रहा है, slash home slash Sharmit slash tech Sharmit test dot XML. ठीक है, तो यही प्रोसेस होता है जब भी आपको कभी किसी भी दो तरह के फिल्टर के साथ में फाइंड कमांड की, find qshell command की हेल्प से अगर कोई डेटा फेच करना है तो आप यही एक सेम प्रोसेस रिपीट कर सकते हो। ठीक है, तो इस सेशन के लिए इतना ही था। नेक्स्ट सेशन में बाकी टॉपिक डिस्कस करेंगे। So thank you for watching Tech Sharmit.